नमस्कार, आप देख रहे हैं aajtak digital और मैं हूँ आपके साथ अनूप आकाश वर्मा और मेरे साथ हैं क्राइम तक के डिप्टी एडिटर चिराग गोठी। चिराग, बहुत बहुत स्वागत है आपका। खबर देश के उन नौजवानों से जुड़ी हुई है जो कुछ कर गुजरने का सपना लेकर कोटा या ऐसे जगहों पर जाते हैं जहाँ पर वो तैयारी कर सकें नीट की। लेकिन नीट में क्या स्कैम हुआ है? क्या लाखों बच्चों के भविष्य को दांव पर कुछ लोगों ने लगा दिया? ये सवाल अब उठ खड़ा हुआ है, क्योंकि नीट 2024 पर चार संगीन आरोप तो साफ-साफ चिराग लगते हुए दिखाई दे रहे हैं, और जिसमें जो सबसे पहला और जो बड़ा आरोप है वो ये है कि नीट की कट ऑफ 2024 में इतनी हाई कैसे चली गई। सड़सठ बच्चे तो टॉप कर गए हैं। मतलब ये, अ, अ, समझ नहीं आ रहा है लोगों को, क्योंकि नीट का जो एग्जाम होता है उसमें, अ, माइनस मार्किंग भी होती है, ठीक है ना।
और छह जो ओके
अगर आपने सारे के सारे, अ, सही जवाब दे दिए तब भी आपको 720, अ, में से 720 मिलेगा, लेकिन अगर आपने एक भी उसमें, अ, गलती है तो वो 716 मिलेंगे।
ओके
लेकिन कईयों को 718, 719 इस तरीके के नंबर क्यों मिले हैं, इसको लेकर सवाल हो रहा है। ये तो एक आपत्ति है। और इसके अंदर जो दूसरा बड़ा आरोप लग रहा है वो यही है कि 719 और 718 नंबर कैसे आ गए, क्योंकि अगर आपने एक क्वेश्चन भी, चूँकि माइनस मार्किंग है, एक क्वेश्चन गलत किया तो सीधे आपके फिर या तो 720 आएँगे या फिर 716 आएँगे, 718 या 19 का कोई स्कोप उसमें है नहीं।
हम्म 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 हम्म
तीसरा जो बड़ा आरोप है वो 6 नीट टॉपर एक ही एग्जाम सेंटर से कैसे होगा। ये एक बड़ा बुनियादी सवाल है कि सारे के सारे जो 6 टॉपर हैं वो एक ही हॉल में कैसे हो गए, ये बात पच नहीं रही है, लोग सवाल उठा रहे हैं। चौथा जो बड़ा आरोप है वो ये कि NEET Paper leak 2024 का ही जो केस है, एक तो 4 तारीख जिस दिन, अ, देश भर में मतगणना हो रही थी उसी दिन ये रिजल्ट आया है, ये भी मैं आपको बता दूँ। उस दिन तो बस उन्हें ही पता चल पाया जो जिन्होंने एग्जाम दिया था, बाकी तो सब, अ, चूँकि मतगणना के उसमें थे। और दूसरा ये है कि इसमें पेपर ये लीक हुआ है, इस तरह के आरोप लग रहे हैं। तो 4 बड़े आरोप हैं और सवाल वही है कि हर बार क्यों इस तरीके की स्थिति आती है, चाहे नौकरी का एग्जाम हो, चाहे कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, जो देने वाला है, जो मेहनत करने वाला है, उस बेचारे को अपना माथा ही पटकना पड़ता है रिजल्ट आने के बाद।
हम्म। बिल्कुल आपने अनूप सही बात बोली और सबसे बड़ी बात तो मैं पढ़ रहा था प्रियंका गांधी का कोट इसमें, अ, उन्होंने भी इस मुद्दे को उठाया और ये बोला है कि भाई किस तरह से अ, कई हमने खबरें देखी जहाँ स्टूडेंट्स ने सुसाइड कर लिया।
हम्म, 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 हम्म। कोटा में भी हुआ है ये तो, कोटा में भी हुआ है अभी।
आप सोचिए, आप सोचिए कि स्टूडेंट्स इसको लेकर सुसाइड कर रहे हैं, क्यों इरेगुलरिटीज है यानी कि अनियमितताएँ हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
इसको लेकर मैं आपको बताता हूँ, जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, जो NTA है, उन्होंने हालाँकि इस बात को डिनाई किया है और ये कहा है कि आ, कुछ आ, जो उनका कहना है कि changes made in the NCERT books and grace marks for losing time at the examination are some of the reason behind the students scoring higher marks.
हम्म, हम्म,
ये बहुत वैलिड क्वेश्चन है जो आपने रेज किया कि भाई एक ही सेंटर में इतने सारे टॉपर, ये अजीब सी बात है। दूसरी बात, सरकार को कोई नुमाइंदा आएगा सामने जो ये बात 24 लाख बच्चों ने एग्जाम दिया, आप सोचिए, जो अलग-अलग, अ, सेंटर्स पढ़े और ऑब्वियसली ये आने वाले डॉक्टर्स हैं क्योंकि ये मेडिकल एग्जाम है और ये देश का भविष्य है, और ऐसे में अगर विपक्ष इसको रेज कर रहा है मुद्दे को तो दिक्कत, दिक्कत क्या है यहां पर?
हम्म। हम्म। मैं तो कह रहा हूं विपक्ष को भी छोड़िए, जो बच्चे एग्जाम देकर आए हैं, मतलब 5 मई को ही नीट का ये एग्जाम हुआ और चिराग देश की ये सबसे बड़ी और दूसरी सबसे मुश्किल परीक्षा मानी जाती है, ठीक है।
आप उनको सेटिस्फाइड करेंगे नहीं करेंगे? हम्म। ओके,
तो आप इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो इसमें, अ, शामिल हो रहे हैं, जो इसके, अ, जो जिन बच्चों ने एग्ज़ाम दिया, कितनी लगन, कितनी मेहनत उन्होंने की, उनके माँ-बाप के सपने, उनके खुद के अपने सपने, और कोटा इस मामले में कितना बदनाम है, अ, ये भी हम देख रहे हैं, इसलिए उस तनाव को समझा जा सकता है।
सही बात है।
लेकिन हम सिलसिलेवार आते हैं जो कि चार बड़े आरोप लगाए गए हैं। पहला जो आरोप है कि नीट की कट ऑफ 2024 में इतनी हाई कैसे है, ये एक बड़ा और बुनियादी आरोप है। और जब से मेडिकल एंट्रेंस के लिए नेशनल एंट्रेंस कम, अ, एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि नीट की शुरुआत हुई है, पहली बार कट ऑफ इतनी हाई गई है। इसके जवाब में NTA ने कहा कि नीट कट ऑफ कैंडिडेट्स की ओवरऑल परफॉर्मेंस पर निर्भर करती है। कट ऑफ बढ़ने का मतलब है कि परीक्षा कॉम्पिटिटिव थी और बच्चों ने बेहतर परफॉर्म किया। इस बात को तो चलिए किसी तरीके से हजम किया जा सकता है, लेकिन ये एक सवाल है कि भाई इतना हाई कैसे गई है, इसको फिर भी ठीक है भाई सभी लोग मेहनत कर रहे थे, सारी चीज़ें हैं, सब कुछ ठीक है, लेकिन थोड़ा सा रिकॉर्ड, वही रिकॉर्ड पर ही मैं आ रहा था, थोड़ा सा रिकॉर्ड अगर आप पीछे जाएं तो 2020 में अगर हम देखें तो जो जनरल के लिए नीट क्वालिफाइंग मार्क्स थे वो 147 थे और, अ, नीट पास करने वालों के जो एवरेज मार्क्स थे वो दो सौ सत्तानवे पॉइंट वन एट।
हम्म, हम्म। क्यों-, क्योंकि रिकॉर्ड ये है। हम्म, हम्म।
2021 में नीट पास करने वालों के एवरेज मार्क्स दो सौ छियासी दशमलव एक तीन और जनरल के लिए नीट क्वालिफाइंग मार्क्स 138 थे। 2022 में ये दो सौ उनसठ हुआ और जनरल के लिए 117। 2023 में नीट पास करने वालों के एवरेज मार्क्स 2023 में दो सौ नवासी दशमलव चार एक और जनरल के लिए नीट क्वालिफाइंग मार्क्स 137। 2024 में नीट पास करने वालों के जो एवरेज मार्क्स हैं वो 323.55 हैं, जिसको लेकर आरोप लग रहा है, बवाल मच रहा है। और जनरल के लिए जो क्वालिफाइंग नीट मार्क्स हैं वो 164 है। ये एक बुनियादी सवाल यहाँ पर उठाया गया जिसका नीट, अ, जो NTA उसने अपनी तरफ से उसका एक जवाब दिया।
मैं उसका बता देता हूँ, जो NTA ने एक्सप्लेन किया, उन्होंने कहा है कि 2023 में करीब 20 लाख अभ्यर्थियों ने ये, अ, परीक्षा दी थी, अब 24 में करीब करीब 24 लाख हो गई, यानी 4 लाख बढ़ गई है।
हाँ
तो शायद ये माइट बी द रीजन, अ, कि हायर स्कोर किया है।
हाँ ठीक है, इसलिए इस, इसी मैंने यही कहा ना शुरुआत में, इसलिए इस रीजन को समझा जा सकता है। हाँ। लेकिन जो दूसरा आरोप है वो बहुत संगीन दिखाई देता है पहली नजर में।
आरोप यह कि 720 में से 719, 718 ये नंबर कैसे दिए गए, इसकी गणना कैसे की गई?
हम्म, हम्म।
क्योंकि जो मोटा मोटी समझ में आ रहा है कि नीट टोटल मार्क्स 720 का होता है और हर सवाल के चार अंक होते हैं और गलत उत्तर के लिए एक अंक कटता है। अगर किसी स्टूडेंट ने सभी सवाल सही किए तो उसे 720 में से 720 मिलेंगे, लेकिन अगर एक सवाल का उत्तर नहीं दिया तो उसे 716 मिलेंगे। ठीक है, समझिए आप। और अगर एक सवाल गलत हो गया तो उसे 715 मिलने चाहिए, लेकिन 718 और 719 ये तो साफ साफ दिखाई दे रहा है ना, माइनस मार्किंग का जो गणित होता है, ये सवाल उठ रहा है।
नहीं, मुझे एक चीज़ समझ नहीं आ रही, NTA ने आकर तो चलिए क्लैरिफिकेशन दे दिया है, सरकार की तरफ से जो एजुकेशन मिनिस्टर है जो वो आकर इस पर क्लैरिटी देना अभी क्या है, क्या या या जो स्वास्थ्य मंत्री हैं वो आकर क्लियर क्लियर करें कि भाई ये इशू है, आप लोग को
हम्म। सरकार तो अभी नवनिर्माण, हाँ
ठीक है, नवनिर्माण में लगी है, 24 लाख बच्चों के भविष्य की बात है, नवनिर्माण अच्छी बात है, आप करिए।
हम्म।
एक अगर आप किसी को भेज देंगे तो कोई एक आ, किसी भी अगर वो एक कॉमन आकर मीडिया प्लेटफॉर्म पर या सोशल मीडिया पर या कोई दो मिनट की वीडियो बनाकर कर देगा तो शायद।
हाँ। लेकिन लेकिन NTA NTA क्या कह रहा है इस इस जो मार्किंग के लिए NTA कह रहा है कि पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ हाईकोर्ट में कई याचिकाएँ लगाई गई जिनमें बच्चों ने पाँच मई की परीक्षा में कुछ सेंटर्स पर समय बर्बाद होने की शिकायत की थी।
हम्म।
NTA ने सीसीटीवी फुटेज चेक करने, जांच करने के बाद पाया कि कैंडिडेट्स की गलती नहीं थी और ऐसे में Supreme Court के 13 जून 2018 के जजमेंट के आधार पर उन बच्चों को लॉस ऑफ टाइम के लिए कंपनसेटरी मार्क्स दिए गए जो 718 और 719 हुए।
अच्छा,
ये एक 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 वजह बताई गई है जिस जिस पर सवाल उठ रहे हैं, जिस पर लोग हंगामा कर रहे हैं। लेकिन अब तीसरे आरोप पर आइए, छह neet toppers एक ही एग्जाम सेंटर से कैसे, ये बड़ा बुनियादी सवाल उठाया जा रहा है। ऐसा कैसे हो गया कि छह के छह टॉपर्स जो है एक ही आ, आ, नहीं तीसरा ही कर लेते हैं उसके बाद।
इसमें एक चीज और भी आ रही है एक, अच्छा ठीक है।
NEET topper list पीडीएफ में छह कैंडिडेट के रोल नंबर सीरीज एक ही है, यानी उनका neet exam सेंटर एक ही था। इसमें से चार को तो टोटल 720 में से 720 मार्क्स मिले, एक को 719 मिले, एक को 718 मिले, छह लोगों की ये रिपोर्ट कार्ड है। आरोप क्या लग रहे हैं कि उस सेंटर पर जरूर कुछ गड़बड़ी की गई है, जिसके जवाब में NTA ने कहा है कि नीट आंसर की 2024 में फिजिक्स के एक सवाल पर 13,373 चैलेंज मिले थे और ये एनसीईआरटी की नई और पुरानी किताब की वजह से था। सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स ने एक ही जगह के दो ऑप्शन सही बताए। टॉप करने वाले सड़सठ में से चौवालीस को रिवाइज्ड आंसर की और छह को समय गंवाने के कारण नीट कंपनसेंसरी मार्क्स दिए गए। ये पूरे neet toppers पूरे देश से आए हैं। जो आरोप लग रहे हैं उसके जवाब आ, क्या संतोषजनक समझ में आते हैं जिससे कि जो 24 लाख बाकी हैं वो मान जाएँगे?
देखिए, ये बात तो अब ऑब्वियसली नीट उस उन्होंने अपना जो NTA है उन्होंने अपना एक पक्ष रख दिया है, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा सरकार क्यों नहीं आ रही इसमें।
हाँ।
दूसरी बात, इन्होंने जो बात की है NTA का जो एक ऑफिशियल स्टेटमेंट है जिसमें इन्होंने कहा है कि new NCERT text book use to prepare questions, कि नई एनसीईआरटी बुक्स जो थी उससे क्वेश्चन पेपर प्रिपेयर किया गया, जबकि ये कहना है कि आ, जो इनका कहना है कि question paper was prepare using new NCERT, however some students had old NCERT books. कुछ स्टूडेंट्स के पास ओल्ड थी और उसके आधार पर उन्होंने प्रिपरेशन करी, इन्होंने नए के आधार पर करी। तो कानून या इनका क्या पॉलिसी क्या थी कि नए के आधार पर इनको आ, पेपर बनाना था या पुराने के आधार पर बनाना था। इन्होंने जो बोला NTA ने, उन्होंने बोला we received a representation on this issue as well which caused NTA to assign five marks to all student who have marks one to other option. यानी इनको भी, NTA को भी ये बात पता है, लेकिन सवाल ये ना कि अब इतने सारे स्टूडेंट्स हैं, भाई आप क्लियरिटी दीजिए। मैं ये नहीं कह रहा कि पूरा एग्जाम, क्योंकि एक एग्जाम कराने में कितना खर्चा आता है, हम सब देखते हैं कि किस हिसाब से इंफ्रास्ट्रक्चर लगता है पूरा, लेकिन अगर कुछ मिसकम्युनिकेशन है या अगर कुछ स्टूडेंट्स की बात आपको नहीं समझ में आ रही है या स्टूडेंट्स को नहीं समझ में आ रही है, मैं तो दोनों बातें करूंगा।
बिल्कुल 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 सही बात है। हम्म हम्म।
कोई एक तो पक्ष इसमें है जो जिसको समझ नहीं आ रही चीजें, क्योंकि अगर बच्चे इतने लेवल पर आकर ये पॉइंट रेस कर रहे हैं तो कोई ना कोई वैलिड रीजन तो।
और और यही नहीं है, ये टेक्निकलिटीज की बात नहीं है।
हम्म
चौथा जो संगीन आरोप है वो तो पेपर के लीक करने का है कि NEET Paper Leak 2024 का ये मामला बनता है।
बताइए।
परीक्षा के दिन ही NEET Paper Leak की खबरें आने लगी थीं। बिहार समेत अन्य राज्यों में जांच शुरू हुई जो अब तक जारी है, लेकिन NTA इन आरोपों को तब तक खारिज कर दिया। अब नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने कहा है कि NTA ने गड़बड़ी करने वालों के खिलाफ केस दर्ज किए। कुछ केस राज्य की पुलिस के पास भी दर्ज हैं। जहां भी ज़रूरत है NTA इन जांच एजेंसियों को NEET UG 2024 केसेस के मामलों में पूरा सहयोग दे रहा है। हालांकि इन इन्वेस्टिगेशंस के नतीजे आने अभी बाकी हैं। NTA पेपर लीक का कोई भी मामला अभी तक पूरी तरीके से नकार रहा है, लेकिन मामले तो दर्ज हुए हैं ना। अगर बिना धुएं की आग लगी हुई है ये तो सारी बातें हैं ना।
नहीं नहीं बिल्कुल।
और ये पर्चा लीक की बात तो उसी दिन आने लगी जिस दिन एग्जाम था पांच तारीख को।
देखिए, इनका एक मैं ट्वीट पढ़ देता हूँ जो NTA का है।
हम्म
उन्होंने कहा कि ये 2024 जो कंडक्ट हुआ था करीब 4750 सेंटर्स में हुआ था, 571 सिटीज में हुआ था, जिनमें से 14 सिटीज अब्रॉड में भी हैं, 24 लाख कैंडिडेट अराउंड इसमें बैठे थे।
हम्म
इन सबको ध्यान में रखते हुए कुछ क्लैरिफिकेशन उन्होंने दी। उन्होंने कहा the cut off scores are determined based on the overall performance of the candidates each year. एक तो इन्होंने बात बोली। दूसरा बोला the increase in cut off reflect the competitive nature of the exam. जो हम बात कर रहे थे कि भाई वो कॉम्पिटिटिव नेचर की वजह से कट ऑफ हो सकता है बढ़ भी, बढ़ भी जाती है बहुत ज़्यादा, कई अच्छे बच्चे भी निकल कर आते हैं जो स्कोर सेम टू सेम भी कर सकते हैं। इसके अलावा cut off and average marks of qualified candidate out of 720 varies each year. तो ये अपनी बात नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने की है, लेकिन सवाल वही है ना कि बच्चे सुसाइड कर रहे हैं, पॉलिटिकल इशू बन रहा है, देखिए, हम यहाँ पर बैठ के इसका हम ये है कि अगर कोई मेहनत कर रहा है तो उसको उसका रिवॉर्ड मिलना चाहिए, हम्म।
ठीक है ठीक है, लेकिन हाँ। देखिए हमारी तो चिंता ये है कि कोई एक हाँ।
पहली बात। दूसरी बात, अगर इसमें जो एलिगेशन लगाए जा रहे हैं और किसी भी तरह की सत्यता है तो एकदम इसको खारिज कर देना चाहिए। या तो सरकार की तरफ से आए, क्लैरिफिकेशन आए, कोर्ट में अगर बच्चे जा रहे हैं या उनके पेरेंट्स जा रहे हैं तो भाई ये जिम्मेदारी किसकी बनती है? बच्चों के फ्यूचर है, पैसे लगते हैं लोगों के, इतना टाइम लगता है, मेहनत लगती है, पढ़ाई करते हैं वो पूरा पूरा दिन, पूरी पूरी रात। ऐसे में अगर इस तरह से ये एक होगी तो ये
बिल्कुल घपलेबाजी हो या देखिए इसमें दोनों चीज़ें, एग्ज़ाम को रद्द कर देना भी कोई समाधान नहीं है। जिस बेचारे ने मेहनत करके जिसका आया है वो कितना मुश्किल काम, और जो आरोप ये भी संगीन है, ये भी संगीन
मैं ये नहीं कह रहा, नहीं, अगर मान लीजिए ये प्रोसेस जो, जो, जो आरोप लगा रहे हैं और समझे नहीं, अगर जो आरोप संगीन है, अगर उसमें सत्यता है तो बिल्कुल कैंसिल होना चाहिए। जो बच्चे इसका मतलब जो क्वेश्चन रेस कर रहे हैं, क्या गलत रेस कर रहे हैं, कहने का मतलब है अब इसकी ये वक्त आ गया है, इसकी थॉरो इन्वेस्टिगेशन हो और गवर्नमेंट को अगर ये लगता है कि इसमें कुछ नहीं हुआ है तो आकर एक, एक प्रॉपर इसमें स्टेटमेंट इशू होनी चाहिए।
ठीक है, ठीक है, लेकिन हाँ, लेकिन NTA तो अपनी तरफ से इस पूरे मामले की सफाई दे रहा है, लेकिन जो 24 लाख जो इसमें बच्चों ने एग्ज़ाम दिया उनके कुछ बुनियादी सवाल हैं, जिसमें मुख्य तौर पर चार सवाल वो लोग बार-बार उठा रहे हैं। इसमें घपलेबाजी का है, इसमें एक ही सेंटर से कई लोगों के टॉप करने का है, इसमें पेपर के लीक होने का है, और इसमें उस नंबर पर भी सवाल है कि आखिर 720 में से 718 और 719 मिल कैसे गए।
और टॉपर्स का भी है।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया चिराग इस तमाम जानकारी के लिए आपका।
Thank you.
यहाँ रुक रहे हैं लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aajtakdigital.